इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Gemcal P Suspension सक्रिय तत्वों के रूप में कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक, फास्फोरस और विटामिन डी तीन से समृद्ध है, जो शिशु और बच्चों के समग्र विकास और विकास में मदद करता है। बच्चों में मजबूत हड्डियों और दांतों के विकास और रखरखाव के लिए कैल्शियम और फास्फोरस आवश्यक हैं। कैल्शियम हृदय, मांसपेशियों और तंत्रिकाओं के सामान्य स्वास्थ्य के लिए भी है। Gemcal P Suspension अतिरिक्त कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और जिंक का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। इसकी प्रभावशीलता को अनुकूलित करने के लिए Gemcal P Suspension सही अनुपात यानी दो दशमलव एक में कैल्शियम और फास्फोरस प्रदान करता है। अधिकतम कैल्शियम अवशोषण तब होता है जब कैल्शियम और फास्फोरस का अनुपात दो दशमलव एक होता है। विटामिन डी तीन, मैग्नीशियम और जिंक कैल्शियम के अवशोषण और उपयोग को बढ़ाते हैं। स्वादिष्ट स्वाद वाला Gemcal P Suspension बढ़ते बच्चों के लिए एक संतुलित कैल्शियम फास्फोरस पूरक है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक, फास्फोरस और विटामिन डी तीन का संयोजन शरीर का समग्र विकास प्रदान करता है। दो, विटामिन डी तीन हड्डियों को मजबूत बनाता है और कैल्शियम हड्डियों को आसानी से टूटने से बचाता है और उन्हें मजबूत बनाता है। तीन, कैल्शियम एक आवश्यक मैक्रोन्यूट्रिएंट है जो हड्डियों और दांतों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए आवश्यक है। यह मांसपेशियों तक तंत्रिका संकेतों के उचित संचालन के लिए भी आवश्यक है और रात की ऐंठन को रोकने में मदद करता है। चार, ये भ्रूण के समुचित विकास के लिए आवश्यक है। आपके जीवन के हर चरण में इनकी आवश्यकता होती है। यह आपके शरीर को पुरानी बीमारियों से भी बचा सकता है। पाँच, विटामिन डी शरीर में कैल्शियम अवशोषण को बढ़ाता है। विटामिन डी पैराथायरॉयड हार्मोन और कैल्शियम, फास्फोरस जैसे कुछ खनिजों के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है, जो हड्डियों के निर्माण और उन्हें मजबूत बनाए रखने के लिए आवश्यक हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।